Hello investors, welcome to another video of Bazaar Bulls Eye. I hope आप सब अच्छा कर रहे हैं। Thank you so much, आपने हमारे सब वीडियोस को इतना प्यार दिया और इसी तरह आप हमारे चैनल को और प्यार देते रहिए। हमारे सब वीडियोस को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना प्लीज़ मत जाइए। हमारे सब वीडियोस को अपने इन्वेस्टर फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करिए। और आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि एक ये शेयर एकेडमी स्पेशल वीडियो है, because हमें उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि क्या हम ये कंपनी के ऊपर एक वीडियो बना सकते हैं। तो ये ये वीडियो जो है वो डेडिकेटेड है just for Share Academy. Thank you so much. और वीडियो की शुरुआत करने से पहले we are proud to be associated with Angel One, which is Angel Broking. मेरे किसी भी इन्वेस्टर फ्रेंड को अगर अपने लिए एक Demat account ओपन करना है तो वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर हम वो लिंक पे क्लिक करिए, तो आप वहां से अपने लिए Demat account ओपन कर सकते हैं, जिसकी फर्स्ट ईयर की एनुअल फीस जो है वो बिल्कुल फ्री है। और अब चलते हैं इस कंपनी के बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस करते हैं। The company का नाम है Triton Valves लिमिटेड। शानदार कंपनी और लगभग सत्तर परसेंट मार्केट जो है इस कंपनी ने अपने प्रोडक्ट में कैप्चर किया हुआ है पूरे इंडिया में। अब चलते हैं थोड़ा इस कंपनी के डिटेल एनालिसिस में। तो कंपनी जो है, कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस ऐसे है कि कंपनी का एक सौ सत्ताईस करोड़ का मार्केट कैप है, बहुत छोटी कंपनी है अभी, और इसका करंट मार्केट प्राइस जो है वो है वन टू फोर थ्री, तो बारह सौ पचास के करीब इसका अभी करंट मार्केट प्राइस है। रिसेंटली कंपनी थोड़ा सा इस कंपनी में फॉल देखने मिला है। तो इसकी सेल्स जो है वो क्वार्टर एंड क्वार्टर जो है वो वो स्टेबल है। मैं ज़्यादा नहीं ये नहीं बोलूँगा कि सेल काफ़ी बड़ी है, तो क्वार्टर एंड क्वार्टर इसकी इस कंपनी की सेल जो है वो स्टेबल है। और नेट प्रॉफिट जो है इस कंपनी का जून के क्वार्टर में, जो लास्ट जो इसके क्वार्टर का रिजल्ट आया था वो थोड़ा सा कम हुआ है, वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। और इसका ईपीएस भी माइनस में आपको जो है वो क्वार्टर एंड क्वार्टर इस इस क्वार्टर का आपको माइनस में देखने मिलेगा। अगर आ, उसका रीज़न मैं आपको ये बता देता हूँ कि थोड़ा इसको आप समझिएगा। इसकी बोरोइंग अगर आप शेयर कैपिटल यहाँ पे देखेंगे तो इस कंपनी का शेयर कैपिटल सिर्फ एक करोड़ है और इसके रिजर्व जो है वो यहाँ पे बड़े हैं ये इस साल में, लेकिन इसकी बोरोइंग अगर आप देखें तो लगभग इसकी बोरोइंग और रिजर्व के बराबर यहाँ पे आ चुकी है। तो उनसठ से सत्तासी जो एक साल में इस कंपनी ने जो इस कंपनी की जो बोरोइंग बढ़ी है, जो इस कंपनी ने कर्जा उठाया है, तो सबसे पहले यहाँ पे अभी हम तीन पॉइंट के ऊपर थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला पॉइंट ये है कि इस कंपनी ने अगर अगर लोन उठाया है तो वो कंपनी उस लोन का क्या करेगी, तो ये चीज़ पे हमें देखना चाहिए, नज़र रखनी चाहिए कि क्या ये कंपनी उस लोन उठाकर उसका अपने कंपनी में कैपेक्स करती है, तो कैपेक्स का बेनिफिट अगर वो कर रही है कैपेक्स, तो आने वाले टाइम में, आने वाले क्वार्टर में उस कैपेक्स का कंपनी के प्रॉफिट्स के ऊपर क्या असर पड़ेगा वो भी आपको और हम सबको मिलकर पढ़ना चाहिए। दूसरी बात, हाँ, यहाँ पे आपको ईपीएस इसलिए आपको माइनस में देखने मिली क्योंकि मेरी एक्सपेक्टेशन ये थी कि इस कंपनी की इस क्वार्टर की ईपीएस कम से कम पच्चीस हो। यहाँ पे इसलिए यहाँ पे हमें देखने मिली क्योंकि इस कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वो उस पर हमें फर्क पड़ा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो इसकी यहाँ पे बोरोइंग बढ़ी, उसके बाद में इसका इसकी सेल जो है वो सेल इसकी स्टेबल थी। उसके बाद में अगर आप देखें अगर आप इस कंपनी के ईपीएस में अगर हम थोड़ा देखें तो इस कंपनी का नेट प्रॉफिट यहाँ पे यहाँ पे कम हो गया क्योंकि इस, इस क्योंकि इसका इंटरेस्ट बढ़ गया। तो इसकी इस कंपनी का इंटरेस्ट अगर आप देखेंगे यहाँ पे स्क्रीनर पे या फिर किधर भी जाकर अगर आप देखें तो इस कंपनी का जो इंटरेस्ट जो इंटरेस्ट ऑन लोन जो ये कंपनी दे रही है वो लगभग डबल हो गया है। तो उस that that is the reason ये कंपनी का जो यहाँ पे आपको जो है वो नेट प्रॉफिट आपको कम हो गया। उसके बाद में जब अगर उसका uh, उसके हाथ में कुछ अगर पैसा नहीं बच रहा, उसका सब पैसा इंटरेस्ट में जा रहा है, क्योंकि अगर कंपनी कैपेक्स कर रही है तो डेफिनेटली उस कंपनी की ईपीएस में यहाँ पे नेगेटिव हमें देखने को मिली है। तो ये दो तीन पॉइंट है, लेकिन इस पॉइंट को देखकर घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये एक छोटी कंपनी है, एक माइक्रो कैप कंपनी है। तो इस इस तरह की जो कंपनीज होती है, जो इतनी इतनी छोटी कंपनीज होती है, इन कंपनीज के ऊपर ध्यान देना चाहिए क्योंकि ये यही कंपनीज आने वाले टाइम में जाकर आपको अच्छे रिटर्न जो है वो देती है। तो अभी इस ये सब चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, because सिर्फ हमें यही चीज़ पे ध्यान देना है कि आने वाले टाइम पे इस कंपनी ने अगर कैपेक्स किया है तो वो कहाँ कहाँ पे कैपेक्स किया और वो कंपनी जो है हमें और कितना अच्छा रिटर्न दे सकती है। तो उन चीज़ों पे पॉजिटिव साइड पे हमें थोड़ा सोचना चाहिए। प्रमोटर होल्डिंग भी इस कंपनी की स्टेबल है और इसकी पब्लिक की होल्डिंग भी you know लगभग ये, और ये ज़्यादा इस कंपनी के शेयर जो है वो मार्केट में ट्रेड नहीं होते, बिकॉज अगर आप देखें तो यहाँ पे you know अगर इस कंपनी का जो टोटल लिक्विडिटी देख, देखें तो इसके शेयर कैपिटल देखिए आप, तो इस कंपनी की अगर इसकी फेस वैल्यू वगैरह पूरा कैलकुलेट करेंगे तो हार्डली इस कंपनी के कुछ मार्केट में आपको शेयर शेयर जो है वो ट्रेड होते हुए देखेंगे, क्योंकि कोई भी इतनी शानदार कंपनी को छोड़ता ही नहीं, ना ही उस कंपनी को बेचता ही। ये भी पॉजिटिव पॉइंट मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। और अगर इस कंपनी की की इन्फॉर्मेशन जो है, जो थोड़ा इसके ऊपर डिस्कस करते हैं, तो कंपनी जो है वो लीडिंग जो एक you know leading domestic domestic automotive tubes and valves and core segment जो है इस कंपनी का, ये ऑटोमेटिव वॉल्व्स और ट्यूब्स जो है ये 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 कंपनी ये बनाती है और ये इसका 75% जो है वो मार्केट शेयर है पूरे इंडिया में। तो आप समझ सकते हैं 75% मार्केट शेयर और इतनी छोटी कंपनी का बहुत बड़ा नंबर है ये। और रिसेंटली जो है ये कंपनी ने अपनी जो डेवलपमेंट है, ये कंपनी ने एयर कंडीशनिंग में भी जो है वो पूरा अभी इसमें ये कंपनी ने अपना एस्टेब्लिशमेंट किया है और होम सेगमेंट में across the industrial and home segment ये दोनों में किया है। और दूसरा ये है कि जो इसके कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो कहाँ कहाँ यूज होते हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में, ऑटोमोटिव हो गया, एयर कंडीशनिंग हो गया, हाइड्रोलिक्स हो गया, देन आपको एरोस्पेस हो गया, माइनिंग, डिफेंस, इंडस्ट्रियल एचवीएसी, तो ये सारी चीज़ों में इसके जो प्रोडक्ट्स वो यूज होते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें तो कंपनी जो है ऑटोमेशन और जो इमर्जिंग जो टेक्नोलॉजीज है उसके ऊपर ज़्यादा जो आईओटी जो हम लोग बात करते हैं, आईओटी का जो कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा है मार्केट में आज के टाइम पे, तो ये कंपनी उसके ऊपर भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। तो और सबसे लास्ट में ये बोलूँगा कि कंपनी ने अभी जो है वो एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है, जो छोटी छोटी जो टायर शॉप्स होती हैं, जो उनको अगर समझ लीजिए अपना एक चैनल बेस बनाना है या फिर उनको अपने लिए कोई परचेज करना है, तो वो यहाँ पे इस कंपनी की वेबसाइट पे जाकर जो है वो आने वाले स्लाइड में आपको दिखा दूंगा कि इस कंपनी की वेबसाइट कैसे दिखती है और इस कंपनी के प्रोडक्ट्स कैसे लिस्ट हुए हैं। आप वहाँ से अपने लिए अपने लिए अगर आपको प्रोडक्ट खरीदना है तो वहाँ से अपने लिए एक प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। ये छोटे छोटे टायर जो शॉप्स है उनके लिए भी है।
तो और ये ये कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं जो ट्राइटन वॉल्व जो है इस कंपनी के प्रोडक्ट्स ये हैं। जैसे आप देखिए तो वाल्व है, जो ट्यूब के वाल्व्स होते हैं वो ये है, ट्यूबलेस वाल्व वाल्व है, उसके बाद में वाल्व कोर है, उसके बाद में ऑटो एयर कंडीशनिंग वाल्व ये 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 वो है, उसके बाद में होम में है, कंपोनेंट्स पे है, जो वाल्व के कंपोनेंट्स हैं, फ्लैश फ्लैश बस्टर है, एक्सेसरीज है। तो ये सारे जो है प्रोडक्ट्स ये कंपनी जो है ये बनाती है। अब ये इंडस्ट्री कौन सी कौन सी सर्व करती है वो मैंने आपको पहले बता दिया, बट फिर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं टायर एंड ट्यूब जो है उसके उसके वॉल बनाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमोटिव में भी है, ट्रक एंड बस के जो व्हील्स हैं उसके भी बनाती है, ऑटोमोटिव जो एसी है उसके भी बनाती है, देन टायर प्रेशर मॉनिटरिंग जो है वो, वो उसमें भी करती है, देन उसके बाद में industrial and home air conditioning में भी है, इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी है, एरोस्पेस एंड डिफेंस में भी है, माइनिंग एंड कंस्ट्रक्शन के भी वॉल्व ये बनाती है। अब आप चलते हैं इस कंपनी के जो Triton valves and capabilities for automotive sector. अगर आप इस कंपनी का देखेंगे तो इस कंपनी के ऑटोमोटिव सेक्टर भी काफ़ी जो वॉल्व बनते हैं वो काफ़ी शानदार जो है ये ऑटोमोटिव सेक्टर। सबसे पहले हम सेक्टर बाय सेक्टर बात करेंगे और हर सेक्टर की जो ये क्लाइंट जिस कंपनी को ये अपना मटेरियल सप्लाई कर रहे हैं वो वो भी आपको डिटेल में बता देंगे। तो ये ऑटोमोटिव सेक्टर में है, यहाँ पे लिखा है, खाली मैं यही पढ़ूंगा, sophisticated machining molding and assembly lines with built in quality checks to ensure 100% defect free products. तो ये इनका ऑटोमोटिव सेक्टर में ये पूरा जाता है। अगर आप देखें तो इनके ऑटोमोटिव सेक्टर के क्लाइंट्स देखिए आप, सारे मेजर क्लाइंट्स इंडिया के जितने भी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं उन सब के नाम आप यहाँ पे देख रहे हैं, बजाज, हीरो, होंडा, देन उसके बाद Hyundai, Mahindra, Maruti, Tata, Toyota, TVS, Renault, then उसके बाद में यामा। तो ये इसके ऑटोमोटिव सेक्टर के इसके क्लाइंट्स हैं। अगर आप देखें तो ट्राइटन वॉल्व जो है ट्रक और बस व्हील्स जो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रक और बस व्हील्स के जो ये वॉल्व जो बनते हैं वो कैसे दिखते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे आप देखिए तो इनकी ये फैसिलिटीज की थोड़ी बहुत फोटोज है आपके लिए, आपके आपके रेफरेंस के लिए देखिए कि तो मतलब इनकी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कैसे हो रही है और यहाँ पे इनके वॉल्व्स कैसे दिखते हैं, ये ट्रक और बस व्हील्स के। और इसके जो ट्रक और बस व्हील के जो कस्टमर है वो Ashok Leyland, Force Motors, Maxon wheels, steel steel trip wheels limited, ये भी एक लिस्टेड कंपनी है, Tata Volvo wheels India limited, ये सारी शानदार कंपनी जो अशोक लेलैंड, सारी बड़ी कंपनी लिस्ट है यहाँ पे। आप, आप देख सकते हैं कि इतनी छोटी कंपनी और इतने बड़े बड़े क्लाइंट्स को ये कैटर कर रही है। उसके बाद में आप देखते हैं ऑटोमोटिव एयर कंडीशनिंग। तो ऑटोमोटिव एयर कंडीशनिंग में अगर आप देखें तो इसके क्लाइंट्स देखें आप, तो इसके क्लाइंट्स में माले, सेडन, सेब्रोस, देन उसके बाद में ये ये पूरा देखिए ऑटोमोटिव एयर कंडीशनिंग में ये इतनी बड़ी बड़ी, अगर आप इन सब कंपनीज जो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रही हैं जिनको ये अपना मटेरियल सप्लाई करते हैं, कभी आप इनकी वेबसाइट पे जाइए देखिए ये कंपनी जो है जायंट्स है ऑटोमोटिव एयर कंडीशनिंग में, तो ये उनको ये अपने अपने मटेरियल ये सप्लाई कर रही है। उसके बाद में अगर हम देखें तो ये टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम्स, अगर आप आज के टाइम पे जो ऑटोमोटिव जो ऑटोमोटिव सेक्टर में जो टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम्स जो आते हैं, उसके बाद में पर्सनली भी देखिए आप अमेज़न हो गया, काफ़ी सारी जो वेबसाइट्स हैं वहाँ पे जाके आप अपनी कार के लिए पर्सनली भी ऑटोमोटिव जो है वो टायर प्रेशर मॉनिटरिंग जो सिस्टम्स है वो भी खरीदते हैं। उसके अंदर भी वो जो वॉल्व्स लगते हैं तो ये वॉल्व वो उनको भी वो कंपनीज को भी सप्लाई करती है, काफ़ी छोटी कंपनीज को भी करती है। बट हम यहाँ पे देखें तो देखिए ये T M T P M S, S M P, tyre and trims, टिमट्रिक्स। तो ये जितनी भी जो ऑटोमोटिव जो टायर प्रेशर जो मॉनिटरिंग सिस्टम जो कंपनी बनाती है उन सबको ये अपने, और ये छोटी मोटी कंपनीज नहीं है, ये कंपनी जायंट है अपने ऑटोमोटिव सिस्टम्स बनाने में, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम बनाने में। आप इनके बारे में भी जाके आप अगर आपको चाहिए तो डिटेल में पढ़ सकते हैं। आप चलते हैं इसके जो, जो कैपेबिलिटीज है for industrial and home air conditioning. तो जो इंडस्ट्रियल और होम एयर कंडीशनिंग में जो वॉल्व लगते हैं, ये देखिए ये, ये वो वॉल्व है, आपने नॉर्मली देखा होगा अगर आपके घर पे एसी है तो एसी में अगर आपने देखा होगा ये वॉल्व जो लगता है एयर कंडीशनिंग में, ये बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट वॉल्व है जो, जो गैस प्रेशर को जो है वो, वो एक्चुअली में पूरा मेंटेन करके रखता है। ये वॉल्व बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ट्राइटॉन ये, ये, ये वॉल्व बनाती है। और इसके क्लाइंट्स आप देखें ब्लू स्टार, देन उसके बाद में शिंडलर, लायड, उसके बाद में जैमल, ये बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज है, ये कोई छोटी कंपनीज नहीं है जिनको ये इंगरसॉल रैंड, अगर आपने इंगरसॉल रैंड का नाम सुना होगा, ये स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, आप उसके बारे में भी जाके पढ़ सकते हैं। देन आइस मेक, ये बहुत बड़ी कंपनीज है, इन सबको अपने वॉल्व्स जो है वो सप्लाई करती है। देन अभी इनके आ, अगर आप देखें Triton valve capabilities for partners for electric vehicles, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल में आपने सबसे अभी रिसेंटली अभी ओला का नाम तो हमने सुना ही है, लेकिन आपने अभी सुना होगा एथर एंड हीरो इलेक्ट्रिक। तो ये बहुत बड़ी कंपनीज है, एथर और हीरो इलेक्ट्रिक का काफी बड़ा दबदबा है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक सेगमेंट में फॉर फॉर टू व्हीलर्स। तो अभी ये ऑलरेडी इनके वो कस्टमर है, मे बी शायद इन फ्यूचर ये और भी मे बी शायद ओला के साथ भी इनकॉर्पोरेट करे, ये एक, एक गेस है मेरा, but I don't know, I am not sure, but ये मैं आपको एक जस्ट you know random एक गेस कर रहा हूँ मैं। उसके बाद में अगर हम देखें तो एरोस्पेस और डिफेंस में अगर हम देखें तो ये कंपनी किस किस को मतलब जो है वॉल अपने वॉल सप्लाई कर रही है। तो एरो एरोस्पेस एंड डिफेंस में अगर आप देखें तो A R L, Ashok Leyland, Safe Sure, B M L, Tata Motor, then Wheels India Limited, ये वहाँ पे एरोस्पेस और डिफेंस में भी इसके वो जा रहे हैं। देन उसके बाद में ये माइनिंग एंड कंस्ट्रक्शन, तो माइनिंग एंड कंस्ट्रक्शन में देखिए ये जो वॉल्व्स हैं, ये, ये वो वाले वॉल्व्स हैं, ये, ये वहाँ पे सप्लाई होते हैं। तो ये माइनिंग एंड कंस्ट्रक्शन में कहाँ कहाँ पे देती है, देखो जेसीबी को देती है, then ली बॉय, BEML, देन उसके बाद में L N T, L N T कितना बड़ा कस्टमर है आप देख सकते हैं, then Rikton group, then Surya Kiran, Atlas Copco. तो ये, ये इतने बड़े बड़े कस्टमर्स को अपने ये मॉल जो है वॉल्व, I am sorry, ये उसको सप्लाई कर रही है। देन उसके बाद में अगर हम लास्ट में देखें तो ये कंपनी, जैसे मैंने आपको फर्स्ट जो स्लाइड है वहाँ पे बोला था कि ये कंपनी के अपने खुद की एक वेबसाइट है जहाँ पे आप जाकर जो है वॉल्व अपने लिए खरीद सकते हैं। तो ये, ये वो वेबसाइट है, ये वेबसाइट का लुक है। तो देखिए यहाँ पे ये आपको जो है प्रोडक्ट्स वहाँ पे वो कंपनी के लिस्टेड है, आप जाके आप अपने लॉगिन करिए, कार्ट में डालिए और अपने लिए परचेज करिए। ये एक, ये दूसरा you know एक स्क्रीनशॉट है आपके लिए जहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ट्यूबलेस वॉल्व्स, कैप्स आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी हैं यहाँ पे अपनी इनकी वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप जाके इनको खरीद सकते हैं। और लास्ट बट नॉट लीस्ट, मैं आपको ये चार्ट एनालिसिस करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूंगा। अगर आपने देखा होगा कि जुलाई महीने से लगभग अगस्त से ये कंपनी ने काफ़ी मतलब काफ़ी you know एक डिप देखा है हमने इस कंपनी में, तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे देखिए मैंने एक, एक यू नो सपोर्ट लाइन है यहाँ पे सबसे बड़ी। यहाँ पे देखिए प्राइस वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ था, यहाँ पे हमको वॉल्यूम देखने मिली, ये इसका रेजिस्टेंस है जो इसने यहाँ पे देखिए ये ब्रेक किया, बट ये रेजिस्टेंस के बाद में इसमें फिर से यहाँ पे इसने कंसोलिडेशन किया, कंसोलिडेशन में उसके बाद में यहाँ पे आके इस कंपनी ने ब्रेकआउट दिया। बट ये देखिए यहाँ पे भी इस कंपनी ने ये पूरा जो कंसोलिडेशन हुआ था, यहाँ पे देखिए इसका कंसोलिडेशन में आप नीचे वॉल्यूम आते हुए देखिए, और यहाँ पे देखिए इस कंपनी ने फिर ब्रेकआउट दिया। फिर ये कंपनी अक्यूमुलेशन जोन में गई, पूरा इसने कंसोलिडेशन किया जो है दिसंबर से लेके अगर आप देखें जून में, तो पूरा यू नो कंसोलिडेशन में जाने के बाद में इस कंपनी ने यहाँ पे फिर गैप अप ओपनिंग दिया। तो ये गैप अप जो ओपन दिया है यहाँ पे इस कंपनी ने, उसका अभी ये आप देख सकते हैं यहाँ पे गैप फिल हो गया। ये एक पॉजिटिव इंडिकेटर है, बट अभी भी जो इसके इंडिकेटर्स है वो बेरिश है, वो नीचे के हैं। तो यहाँ से इस कंपनी को थोड़ा सा डाउनसाइड और देखने मिल सकता है, लेकिन उसके बाद में जब ये कंपनी चलेगी तो मैं सजेशन यही दूंगा कि अगर आपको, मैं फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी कोई सजेशन नहीं रहती कि आप इस कंपनी को बाय करिए या सेल करिए, कौन से लेवल पे सेल करना है, ये कभी हम नहीं बताते। बट अगर आप इस कंपनी को बाय कर रहे हैं तो ये सोचकर चलिएगा कि ये कंपनी को आपके अपने पोर्टफोलियो में आपको लंबे टाइम तक रखना पड़ेगा, तभी जाके ये कंपनी स्टेबल होगी। स्टेबल होने के बाद में जब ये जब ये अपना रनअप शुरू करेगी तब जाके आपको इस कंपनी में आपको रिजल्ट आपको देखने मिलेंगे और आप, एक अपवर्ड मूवमेंट आपको देखने मिलेगा। बट अभी के टाइम पे अगर आपको बाय करना है तो आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा, थोड़ा लंबा मे भी शायद आपको लंबे समय तक इस कंपनी को रखना पड़ सकता है पोर्टफोलियो के लिए। ये एक जस्ट एक आपको मैं एक इंडिकेटर यू नो बता रहा हूँ कि सो दैट आपको ये चीज़ आपके ध्यान में रहे। तो इसी तरह थैंक यू सो मच और thank you Ayan ji from share academy, आपने हमें मोटिवेट किया इस कंपनी के ऊपर वीडियो बनाने के लिए। बहुत ही शानदार कंपनी थी एंड बहुत अच्छा लगा हमें इस कंपनी को पढ़ के और इस कंपनी के ऊपर वीडियो बना के। तो इसी तरह आप हमारे सारे वीडियोस को देखते रहिए। Thank you so much.